Hello बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी बहुत मस्त और जबरदस्त होंगे। सो, मैं यशेष श्रीवास्तव, आपका बायोलॉजी एजुकेटर और आपका बड़ा भाई, लेके आया हूं आज आपके लिए कुछ प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशंस, जो मुझे यश सर से पता चला कि आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं बायोलॉजी में, तो उनको दूर करेंगे आज साथ में। देखिए, समय बहुत है अभी, डरिए मत। बायो का पेपर आपका 15 तारीख को है। उम्मीद है आपका पेपर जो 4 तारीख वाला था वो बहुत अच्छा गया होगा। जो भी गया हो, जो भी पेपर जैसा भी गया हो, अभी हमें करना क्या है, बायो पे फोकस करना है। क्यों? क्योंकि एक बायोलॉजी स्टूडेंट के लिए बायो का पेपर सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बाकी चीज़ें तो उसको एक तरीके से मिली हैं, ये चीज़ तो उसने चूज करी है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप लोग कर लेंगे, भरोसा रखिए। सही टाइम मैनेजमेंट और सही प्लानिंग से हम इस पे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगले करीब 10 दिन है हमारे पास, ठीक है। तो अच्छे से डिवाइड करके ऐसे पढ़िए कि सिलेबस भी पूरा हो, प्रैक्टिस भी उतनी ही ज़रूरी है, तो प्रैक्टिस भी हो, ठीक है। तो आइए देखते हैं एक स्ट्रैटेजी को जो कि मैंने प्रॉपर वे में बनाई है, बहुत नाप तौल के बनाई है। तो सबसे पहला काम तो यही है कि आप पहले उस बॉर्डर को क्रॉस करें जो पासिंग बार है, ठीक है। सबसे पहले तो पास ही होना है ना, तो पहले तो हमें उस बार को क्रॉस करना है, ठीक है। अरे सर पास का क्या बताएं, रोना गाना नहीं, सब हो जाएगा, रिलैक्स। तो आते हैं पेपर फोड़ स्ट्रेटजी। बड़ा शब्द बोलो, <laughs> पेपर फोड़ना है तो पेपर फोड़ स्ट्रेटजी ही होगी ना। तो आइए आते हैं 4 तारीख यानी कि आज आप पेपर देके आए हैं। आज आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट यही है, आज आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आराम करना है। खबरदार किसी बच्चे ने अगर किताब को हाथ लगाया तो सिर्फ आराम करना है, ठीक है। रिलैक्स होइए, ये स्ट्रैटेजी वीडियो देख रहे होंगे आप, एकदम रिलैक्स करिए। आज का दिन सिर्फ अय्याशी, सिर्फ अय्याशी मतलब आराम वाली अय्याशी, ठीक है। अब आते हैं 5 तारीख को। 5 तारीख को हम पूरा करेंगे sexual reproduction in flowering plants वाला चैप्टर, ठीक। इसके साथ हम एक चैप्टर और करेंगे जो है microbes, microbes in human welfare, ठीक है। ये एक छोटा चैप्टर है इसलिए यहां पे रखा गया है। मैं चाहता हूं आपका सेकेंड डे भी एकदम से हेक्टिक ना हो जाए। अरे सर हेक्टिक की क्या बात कर रहे हैं, ये कोई आसान चैप्टर है, मजाक है, प्लांट है प्लांट। फिर भी थोड़ा तो आपने पढ़ रखा होगा, नहीं भी पढ़ रखा है तो उसी दिन पढ़िएगा। एक लेक्चर हमारा सुबह रिलीज होगा 5 को, ठीक है, करीब 10:30 बजे, और दूसरा लेक्चर जो है वो शाम को 4 बजे रिलीज होगा, ठीक है।
ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ होगा अगले दिन छह तारीख को, ठीक है। सेम हर उसमें मॉर्निंग और इवनिंग देख लीजिएगा, पहला वाला मॉर्निंग और दूसरा वाला इवनिंग, ठीक है। सेवेंथ डे हमारा होगा ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस, लेकिन यहाँ पे ये वाला मॉर्निंग में हम निकाल देंगे, है ना, ये हम मॉर्निंग में हम लेंगे और दूसरा वाला human health and diseases evening में होगा, ठीक है। अलग अलग टाइम पे निकालने का मतलब, अगर मैंने एक लेक्चर सुबह हमारा आ, मतलब निकला है तो आप उसको उसके बाद मेरे मतलब ये लेक्चर करने के बाद उसको आप खुद से पढ़ेंगे, और इवनिंग वाले टाइम पे भी सेम होगा, आप इवनिंग वाले टाइम पे ये वाला लेक्चर देखेंगे इवनिंग वाला, और उसके बाद खुद से उसको पढ़ेंगे। मतलब आपका ऑलमोस्ट आधे दिन में एक लेक्चर यानी एक चैप्टर खत्म होना चाहिए और बाकी के आधे समय में दोनों लेक्चर, मतलब दूसरा लेक्चर, ठीक है। किसी दिन अगर एक ही लेक्चर हुआ है रिलीज, तो उस दिन का आपको पूरे दिन का समय उस लेक्चर को पूरा करने में लगाना है, क्योंकि वो चैप्टर बड़ा होगा, ठीक है। और अगर उसके बाद भी समय बच जाता है तो कुछ गेस्ट पेपर्स हैं जो कि हमारे रिलीज हो चुके हैं ऐप पे, उनको लगाइए, है ना। एट्थ को molecular basis of inheritance, eighth को सिर्फ एक चैप्टर है molecular basis of inheritance. Ninth को इवोल्यूशन, ठीक है। टेंथ को बायोटेक्नोलॉजी की पूरी यूनिट, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी की पूरी यूनिट दो पार्ट में रिलीज होगी, एक सुबह और एक इवनिंग में, ठीक है, ये दो पार्ट में होगी, ठीक है, morning and evening. Same ecology भी रिलीज होगी मॉर्निंग और इवनिंग में, ठीक है। इलेवेंथ को, इलेवेंथ तक आपको इकोलॉजी ये करना है, ठीक है। इलेवेंथ के बाद आपके पास तीन दिन बचेंगे, बारह, तेरह और चौदह, क्योंकि पंद्रह को आपका पेपर है। बच्चों जितना पढ़ना इंपॉर्टेंट है उतना ही उसको रिवाइज करना और उसको प्रैक्टिस करना इंपॉर्टेंट है। कुछ गेस्ट पेपर्स हमारे MAAHESHWARI CLASSES वाले ऐप पे भेज दिए गए हैं, बाकी के और आ जाएँगे, उसके सॉल्यूशंस जो हैं वो भी हमारे ऐप पे रिलीज होंगे। तो प्लीज़ प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। गेस्ट पेपर्स प्रैक्टिस करने से एक तो आपको कुछ क्वेश्चंस एग्जाम में दिख मिलते हैं, दूसरा आपकी प्रैक्टिस एक बार हो जाती है लिखने की, आंसर्स फ्रेम करने की, तो बहुत हेल्प मिल जाती है, यकीन मानिए। और इस स्ट्रैटेजी पे आप चले गए, बारह तेरह चौदह को अगर आप गेस पेपर सॉल्व कर रहे हैं प्रॉपर, और रिविजन, थोड़ा थोड़ा रिविजन भी चलता रहना चाहिए, ठीक है।
तो भरोसा करिए फोड़ देंगे आप, है ना। तो इसी के साथ एक चीज़ और है, जो भी पढ़िए देख के पढ़िएगा, बहुत नाप तौल के और बहुत ही सटीक पढ़िएगा, ठीक है। हम अपने, अ, लेक्चर्स में भी ये बातें करेंगे। और एक चीज़ और है, साइंटिस्ट के नाम और कंट्रीब्यूशन, ठीक है, ये और फुल फॉर्म्स, एब्रीविएशंस, ठीक है, ये दोनों चीज़ें भी हमारे MAAHESHWARI CLASSES ऐप पे रिलीज हो चुके हैं। उनको जाके फ्री स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन से डाउनलोड कर लीजिए और उसको होल हार्टेडली पढ़िए। रोज़ सुबह उठ के एक पहला काम जो आपको करना है वो यही करना है, रोज़ एक बार रीड करना है बस। और जो चीज़ें आनी है पेपर में वो आनी है, डेफिनेटली आनी है, तो प्लीज़ इस पे ध्यान दीजिएगा और इसको मन लगा के पढ़िएगा, ठीक। रोज़ एक बार बस रीड कर दिए। अगर आप सुबह एक बार रीड कर चुके हैं रोज़ दस दिन तक अगर आपने रीड भी कर लिया तो यकीन मानिए आपका काम हो गया और वो आएगा ज़रूर, ठीक है। बहुत सेलेक्टिव है, बस उतने ही पढ़ने हैं आपको, ठीक है। सो दिस इज ऑल, परेशान मत होइए, सब हो जाएगा, ठीक है। मैं हूं आपके साथ, चिंता करने की दिक-, जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। So this is Yashesh Srivastava signing off, bye bye.